Hello friends, चलिए मैं आपको बताती हूँ weighing scale जो हम नॉर्मली यूज़ करते हैं उसे प्रॉपरली कैसे यूज़ करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक बाउल रखा है जिसका वेट करीब 122 ग्राम्स है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ऑन ऑफ के बाजू के बाजू में जो बटन होता है, थर्ड बटन जिसे टेयर कहते हैं, उसे आपको क्लिक करना है। जब आप उसे क्लिक करेंगे तो जो भी आपने बर्तन रखा है उसका वेट ऑटोमेटिकली ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो आप प्रोडक्ट वे करेंगे, जो वज़न करेंगे, उसका प्रोडक्ट उस जो कंटेनर है उससे नहीं आएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आटा लिया है जो मैं करीब वन कप जो है उसे मेज़र कर रही हूँ। तो वन कप जो नॉर्मली हम लोग लेते हैं मार्केट में वो 200 ग्राम्स का होता है, बट यहाँ पर मुझे सिर्फ 115 ग्राम्स का आटा चाहिए। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर एकदम प्रॉपरली उसे करेक्टली मेज़र कर रही हूँ। और आप देख सकते हैं यहाँ पर थोड़ा सा आटा बच भी गया है, जबकि मैंने बहुत कम आटा लिया था। आप बिट weighing scale use करने का सबसे इम्पॉर्टेंट रीज़न ये है कि आपको जो रेसिपी आप फॉलो कर रहे हैं वो एकदम प्रॉपर बैठे और आपको जो है प्रॉपर रिज़ल्ट एकदम परफेक्टली मिले, क्योंकि हर किसी का मेजरिंग कप एंड स्पून्स का साइज़ अलग होता है। तो इट्स बेटर कि आप weighing scale use कीजिए जिससे आपको एग्जैक्ट अमाउंट मिले, जिससे आप एग्जैक्ट वेट उसे कैलकुलेट करके अपना रेसिपी में यूज़ कीजिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पाउडर्ड शुगर ली है जो कि मुझे ऑलमोस्ट 90 ग्राम्स चाहिए। तो आप धीरे धीरे करके यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी हम लोग ज़्यादा डाल देते हैं, कभी कम डाल देते हैं। अगर आप कभी ज़्यादा मेजरमेंट से डालेंगे तो फिर आपका केक डेंस भी बन सकता है, और अगर आप कम डालेंगे तो या तो ये हो सकता है आपका केक प्रॉपरली बेक ना हो या उसमें उतने इंग्रेडिएंट्स ना हो, तो आपका केक जैसे आपको चाहिए उस हिसाब से ना बने। तो इसलिए मैं एडवाइस करूँगी फ्रेंड्स, कभी भी आप बेकिंग कर रहे हो तो प्लीज़ मेरे हिसाब से आपको एक weighing scale तो ख़रीदनी चाहिए। ये जो weighing scale मैं यूज़ कर रही हूँ नॉर्मली आराम से आपको चीप रेट में मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो हैवी ड्यूटी वाला भी अच्छा वाला यूज़ कर सकते हैं जो कि आपको बहुत साल तक आराम से चलेगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दही लिया है जिसे मैं वेट कर रही हूँ, वो मुझे करीब करीब 90 ग्राम्स चाहिए था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हम लोग को समझ में आ जाता है कि हमें कितना डालना है, कितना एक से दो पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। जैसे 90 ग्राम्स है तो 89 आपने लिया या 91 लिया तो भी चलेगा, बट 90 ग्राम्स का है तो आप 100 लेंगे, 105 लेंगे, तो उससे आपके जो एंड रिज़ल्ट है उस पर बहुत फ़र्क पड़ेगा। अब यहाँ पर आप देखिए मैंने दूसरा मेजरिंग ग्लास रखा है, उसका भी 87 ग्राम्स का वेट था। तो मैंने ये जो टेयर का जो बटन है उसे क्लिक किया तो जिससे ये ज़ीरो हो गया। मीन्स जो कंटेनर हमने रखा है उसका वेट नहीं आएगा, जो आप ऑयल डालेंगे या जो भी आप लिक्विड डालेंगे सिर्फ उसका मेजरमेंट आएगा।
अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे 45 ml ऑफ ऑयल चाहिए था तो मैंने उस हिसाब से मेजर किया। आप ज़्यादा यूज़ करके कम एडजस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से, तो भी आपको प्रॉपर एग्जैक्ट जो भी आपके रेसिपी में जितना क्वांटिटी लिखा है आप उसे आराम से यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स मैं आप लोग को होल व्हीट का केक बता रही हूँ, स्पॉन्ज बता रही हूँ। आप ये देख सकते हैं कितना अच्छा इससे केक बनता है। आप देखिए यहाँ पर मैंने दही जो हमने वेट की थी उसमें जो powder शुगर था उसे मैंने मिक्स किया है। आप अच्छे से इसे क्रीम कर लें, मिक्स कर लें। weighing scale का ये फ़ायदा है फ्रेंड्स कि आपका कभी भी रेसिपी गलत नहीं होगा, आपको जो एंड रिज़ल्ट है वो प्रॉपर मिलेगा अगर आप रेसिपी को फॉलो करेंगे। क्योंकि बेकिंग भी एक तरीके का साइंस है, अगर आप ऊपर नीचे वेट का कर लेंगे तो फिर आपको एंड रिज़ल्ट अच्छा नहीं मिलेगा और फिर ये होगा कि हमने पूरा रेसिपी फॉलो किया तो भी क्यों नहीं रिज़ल्ट मिले। तो आप प्लीज़ एक weighing scale फॉलो कीजिए अच्छे से। और यहाँ पर आप देख सकते हैं रेसिपी पे मैंने जो मैद आटा लिया था उसे मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी का बना रही हूँ तो मैंने यहाँ पर हाफ़ टी स्पून baking powder डाला है और वन टीस्पून baking soda का यूज़ किया है। यहाँ पर मैं वनीला powder का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो vanilla essence या प्योर वनीला एक्सट्रैक्ट भी डाल सकते हैं। ये मैंने हाफ़ टी स्पून के करीब लिया है। अब ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो ड्राई हैं उनको हम अच्छे से छान लेंगे, जिससे सारे इनकॉर्पोरेट हो जाए अच्छे से और कोई भी लम्स ना रहे हमारे बैटर में, जिससे प्रॉपरली हमें एक स्मूथ बैटर मिले। अब आप देख सकते हैं मैं इतने अच्छे से उसको मिक्स कर रही हूँ। अभी जो हमने ऑयल जो हमने मेजर करके रखा था वो भी हम डाल देंगे। आप चाहें तो ऑयल बाद में भी डाल सकते हैं, पहले भी कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। यहाँ पर मैंने ऑयल डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अब आप देख सकते हैं हमारा बैटर थोड़ा थिक है, तो अब हम इसमें लिक्विड एजेंट जो हमारा milk है वो डालेंगे। तो फिर से मैंने ये जो कंटेनर का वेट था उसको ज़ीरो करने के लिए जो टेयर बटन था वो यूज़ किया था। नॉर्मली आपको ऑन ऑफ एंड टेयर यही दो बटन के ज़्यादा यूज़ आएंगे, क्योंकि हमें ग्राम्स में ही मोस्टली केक बनाने के लिए यूज़ करना पड़ता है, तो मोस्टली इन जनरल आपको यही दो बटन यूज़ होंगे। और अगर आपके पास अच्छा weighing scale रहेगा फ्रेंड्स तो ये आपको बहुत फ़ायदा देगा, आपका कभी कोई भी मेजरमेंट गलत नहीं होगा और आपको अच्छा प्रॉपर रिजल्ट्स मिलेंगे इसके। और आप देख सकते हैं मैंने जो milk डाला है उससे मैं अच्छे से इनकॉर्पोरेट कर रही हूँ। हमें बहुत थिक बैटर भी नहीं रखना है, बहुत थिन भी नहीं करना है, मीडियम कंसिस्टेंसी वाली रखनी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं एक विस्क का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो सिलिकॉन स्पैचुला का भी यूज़ कर सकते हैं। आपको ओवर मिक्स नहीं करना है, सिर्फ इतना मिक्स कीजिए कि अच्छे से सारे इंग्रेडिएंट्स एक दूसरे में मिल जाएं। और यहाँ पर मैंने एल्यूमिनियम का टिन पहले से ही ग्रीस करके रखा था, जिसमें हम ये बैटर डाल देंगे।
अब ये बैटर डालने के बाद आप इसे अवन में 180 डिग्री पे 30 मिनट्स तक के लिए बेक कर सकते हैं या कुकर में प्री हीटेड कुकर में भी आप इसे 25 टू 30 मिनट्स ब्रेक बेक कर सकते हैं फ्रेंड्स। आप देख लीजिए आपका सबका अवन एंड कुकर सबका साइज़ एंड टेम्परेचर सबका अलग होता है तो जब तक आपका फोक या जो भी आप यूज़ करें वो क्लीन ना निकल जाए तब तक आपको इसे बेक करना है। मिनिमम ट्वेंटी मिनट्स तो आपको लग ही जाएँगे क्योंकि हाफ़ के जी का केक है। अगर आप इसको डबल करेंगे रेसिपी को तो उसका टाइम थोड़ा बढ़ जाएगा। तो आप उस हिसाब से 25 टू 30 मिनट्स आप दे दीजिए। लो मीडियम फ्लेम पे कुकर में बेक करना है एंड 180 डिग्री पे अवन में बेक करना है। आप देख सकते हैं मैंने इसे बेक कर लिया, कितना अच्छा फ्लैट टॉप आया है, डोम भी नहीं आया है। और हम इसे फ्लिप करके देखेंगे अच्छे से पका है कि नहीं। अब आप देखिए मैं इसे डीमोल्ड कर रही हूँ। बटर पेपर लगाने का ये फ़ायदा होता है फ्रेंड्स कि आपका केक चिपकता नहीं है और आराम से निकल जाता है। आप देखिए कितना स्पॉन्जी केक रेडी हुआ है जबकि ये आटा का है।